खनिजों के उपयोग। खनिजों के उपयोग। कठोर और कीमती खनिजों का उपयोग आभूषणों में रत्नों के रूप में किया जाता है। तांबा सिक्कों से लेकर पाइपों तक लगभग सभी चीजों में प्रयोग किया जाता है। सिलिकॉन कंप्यूटर उद्योग में प्रयोग किया जाता है। ये क्वार्ट्ज से प्राप्त होता है। एल्यूमीनियम ऑटोमोबाइल, हवाई जहाज, बॉटलिंग उद्योग और रसोई घर के बर्तन बनाने में उपयोग होता है। ये बॉक्साइट से प्राप्त होता है। खनिजों का संरक्षण। खनिज गैर नवीकरणीय संसाधन है। खनन की प्रक्रिया में अपव्यय को कम करना आवश्यक है। धातुओं का पुनर्चक्रण खनिज संसाधनों के संरक्षण का एक उपाय है। विद्युत संसाधन। विद्युत संसाधन दो प्रकार के होते हैं, परंपरागत संसाधन, गैर परंपरागत संसाधन। विद्युत संसाधनों की आवश्यकता उद्योग, कृषि, परिवहन, संचार और रक्षा के लिए होती है। खनिजों के पारंपरिक स्रोत। ऐसे ऊर्जा संसाधन जो लंबे समय से सामान्य उपयोग में आ रहे होते हैं, उन्हें पारंपरिक स्रोतों के रूप में जाना जाता है। उदाहरण, लकड़ी और जीवाश्म ईंधन। कोयला। कोयला एक प्रमुख परंपरागत ऊर्जा स्रोत है। कोयला जिसे हम आज उपयोग करते हैं, वो लगभग 500 मिलियन वर्ष पहले दलदल में पनपे पेड़ और फर्न के अवशेषों से बना था। इसलिए कोयले को अंतर्हित धूप के रूप में जाना जाता है। कोयले से उत्पन्न विद्युत को तापीय ऊर्जा कहा जाता है। महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र हैं तालचर, रानीगंज, झरिया, बोकारो आदि। petroleum. ये पृथ्वी की परत के नीचे शैलों की परतों के मध्य पाया जाता है। अपने अपरिष्कृत रूप में इस गाढ़े काले द्रव को petroleum के रूप में जाना जाता है और petroleum की सतह के संपर्क में पाई जाने वाली तेल के कुओं से प्राकृतिक रूप से निकलने वाली गैस को प्राकृतिक गैस कहा जाता है। अपरिष्कृत petroleum परिष्कृत करने एवं शोधित करने के बाद पेट्रोल, डीजल, मिट्टी के तेल, स्नेहक, प्लास्टिक आदि के रूप में वाणिज्यिक और घरेलू उपयोग के लिए उपलब्ध होता है।
भारत में तेल के निक्षेप गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी, बॉम्बे हाई, गुजरात के मैदानों आदि में पाए जाते हैं। विश्व आधार पर petroleum निक्षेप Saudi Arab, Iraq, Iran, Kuwait, America, Mexico और रूस आदि में पाए जाते हैं।